गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? जैसे आपको पता है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी Ukpsss ने हाल ही में अधिशासी अधिकारी एवं कर व राजस्व निरीक्षक का नोटिफिकेशन निकाला था। इसकी ऑनलाइन भी शुरू हो गई है। जैसा आपको पता है, हिंदी इसमें जो है सौ मार्क्स का है, यानी इसमें दो पेपर होंगे, यानी एक एक शिफ्ट में, पहले शिफ्ट में सामान्य हिंदी और दो दूसरी शिफ्ट में जो है जीके वाला पेपर होगा, जिसमें देखिए इतिहास, ठीक है, भूगोल, हमारा उत्तराखंड, इस तरह से सिलेबस दे रखा है। तो इसमें अलग से हिंदी का जो है इन्होंने सिलेबस दिया है। जैसे वाक्यांश के लिए एक शब्द, यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी इसमें ये पाँच मार्क्स का आएंगे। विलोम शब्द ये पाँच मार्क्स का आएंगे, पर्यायवाची ये पाँच मार्क्स का आएंगे। मतलब इस तरह से इन्होंने अलग से सिलेबस दे दिया है। तो हमने जो है ये सीरीज़ शुरू कर दी है अपनी। और उसके अलावा जो है आपको पता है हिंदी आपको Uksssc में भी जो हमारे एग्ज़ाम है जनरल सिलेबस है, उसमें भी हिंदी काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वहाँ पर बीस मार्क्स की होती है। गाइस, अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात करें वाक्यांश के लिए या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ठीक है, ये पाँच मार्क्स के आएंगे। तो पहला है देखिए इसमें भलाई की इच्छा रखने वाला। तो देखिए जो भलाई की इच्छा रखने वाला होता है उसके लिए क्या शब्द यूज़ होता है, हितैषी। क्या शब्द होता है उसके लिए, हितैषी। अगला है कुछ खास शर्तों द्वारा कोई कार्य करने का समझौता, ठीक है, कराने का होता है ये, तो कराने का समझौता, तो उसको क्या बोलते हैं, संविदा। क्या बोलते हैं उसको, संविदा। अगला है जो स्वयं उत्पन्न हुआ हो, ठीक है, जो स्वयं उत्पन्न हुआ हो तो उसको बोलते हैं स्वयंभू। क्या बोलते हैं उसको, स्वयंभू। अगला है जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है, तो उसके लिए एक शब्द क्या होता है, साक्षर। क्या होता है, साक्षर। अगला है प्राणों पर संकट लाने वाला, तो सांघातिक। क्या होता है, सांघातिक। अगला क्वेश्चन, अगला मतलब अगला फैक्ट है हमारा, एक ही उदर से जन्म लेने वाला। तो देखिए एक ही उदर से जन्म लेने वाला क्या कहलाता है, सहोदर। क्या कहलाता है, सहोदर। अगला है जो सरलता से समझने योग्य हो, तो उसको बोलते हैं सुबोध। क्या कहते हैं उसको, जो सरलता से समझने योग्य हो, सुबोध। जो सुनने में कटु लगे, श्रुति कटु, ठीक है, जो सुनने में कटु लगे तो श्रुति कटु। अगला है बोलने की इच्छा, तो विवाक्षा। क्या होता है, विवाक्षा। अगला है इसमें जो पूर्ण रूप से बहरा हो तो वज्र बधिर। क्या क्या होता है, वज्र बधिर। क्या होता है, वज्र बधिर। अगला है देखिए इसमें विलोम शब्द। तो विलोम शब्द आपको पता है पाँच मार्क्स का आएंगे। कितने मार्क्स का आएंगे, पाँच मार्क्स का आएंगे। तो बात करें देखिए सार्थक, तो सार्थक क्या क्या होता है, निरर्थक। क्या होता है, निरर्थक। सुधा का होता है गरल, ठीक है, सुधा का क्या होता है, गरल। स्वकीया का होता है परकिया।
विनीत का होता है उद्धत और विमुख का उन्मुख। ये पांच जो है देखिए एग्जाम में काफ़ी बार पूछे गए हैं, मतलब आप देख रहे हैं इनको एग्जाम में काफ़ी बार ये रिपीट हुए हैं। आप आज की वीडियो पे ये मत जाना कि इतनी छोटी वीडियो बनाई है। देखिए शुरुआत जो है वो करनी होती है। आप पहला स्टेप रख देंगे तो आपको आगे के स्टेप जो है इतने मुश्किल नहीं होते हैं। तो आज की वीडियो मैंने बस इसीलिए आपको छोटी दी है ताकि मैं आपको बता सकूँ किस तरह से इसका पैटर्न रहेगा। कैसे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.